फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PHARMA MCQ में। प्रैक्टिकल स्किल्स के क्वेश्चंस लेके आई हूँ। बच्चे बहुत कंफ्यूज हो रहे थे प्रैक्टिकल स्किल्स के क्वेश्चंस के लिए। तो जैसे कि आपको पता ही है, उड़ीसा में फार्मासिस्ट का एग्जाम होना है तीन अगस्त को, है ना, और फार्मासिस्ट और मल्टीपर्पज़ हेल्थ वर्कर वाला, है ना। तो इसके लिए प्रैक्टिकल स्किल्स के क्वेश्चंस का एक घंटे का वीडियो मैंने अभी अपलोड किया था, अगर आप लोगों ने वो नहीं देखा तो वो वीडियो भी देख लेना, है ना। और बाकी कुछ क्वेश्चंस इसमें डिस्कस कर लेते हैं। बहुत ही इजी और सिंप्लीफाई तरीके से मैंने इसमें क्वेश्चंस आपको समझाने की कोशिश करी है, तो आपको मेरे हिसाब से इससे बहुत ही बढ़िया तरीके से क्वेश्चन समझ में आ जाए, क्योंकि बहुत से बच्चे कह रहे थे कि मैम कंफ्यूज हो रहा है, कब मल्टीप्लाई करते कब डिवाइड करते, कुछ भी समझ में नहीं आ रहा प्रैक्टिकल स्किल्स के क्वेश्चंस में। तो इसमें मैंने आपको बहुत ही ज़्यादा सिंप्लीफाई तरीके से एक्सप्लेन करने की कोशिश करी है। फिर भी आपका कोई डाउट होता तो आप कमेंट कर सकते हैं। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, आप चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना, ताकि जो वीडियोस होते हैं उनके नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। ओके, तो देखिए बिना देरी स्टार्ट करते हैं आज का video. Tablets contain 975 milligram of aspirin. कहते हैं देखिए तीन टेबलेट्स जो हैं, तीन टेबलेट्स उनमें नौ सौ पिचहत्तर मिलीग्राम एस्प्रिन प्रेजेंट है। तीन टेबलेट्स में कितना एस्प्रिन है? 975 mg। How many milligram should be contained in twelve tablets? Simple है, देखो तीन टेबलेट्स में नौ सौ पचहत्तर एम जी एस्प्रिन है, तो ट्वेल्व टेबलेट्स में कितना होगा? जब आप छोटे थे तो आप मैथ्स में कैलकुलेशन करते थे कि भाई जैसे आ, कि एक आ, जो आ, मतलब कि आपने कैलकुले जो मैथ्स के न्यूमेरिकल सोल्व करें ना, बिल्कुल तो बिल्कुल ही सिंपल है। देखिए इससे सिंपल तो कुछ हो ही नहीं सकता, इसलिए मैं आपको बिल्कुल सिंपल से लेके आई हूँ ताकि आपको आ, समझने में इजी लगे, है ना। देखिए तीन टैबलेट्स में नौ सौ पचहत्तर एम जी एस्प्रिन है, तो एक टेबलेट में कितना होगा? तो अगर आपको एक के लिए निकालना था तो आपने डिवाइड करा था ना पहले, पहले आ, छोटे थे जब वहाँ पे चले जाइए, जब आपने इस टाइप के कैलकुले मैथ्स पढ़ा था, है ना। तो एक के लिए निकालेंगे तो आप डिवाइड करेंगे, तो इसको इससे डिवाइड कर दिया आपने, 975 को डिवाइड करा थ्री से, अब ट्वेल्व का निकाल दीजिए। ट्वेल्व टेबलेट्स के लिए आप ज़्यादा के लिए निकाल रहे हो तो मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, है ना। इसको nine seventy five divide by three into four multiply four, तो इसको आप सॉल्व कर लेंगे, है ना। इसको यहाँ पर आप सोल्व कर लेना। देखिए मैंने सोल्व करके दिखाया हुआ है, थ्री को हमने ट्वेल्व से काट दिया, थ्री फोर जा ट्वेल्व, नाइन सेवेंटी फाइव को फोर से मल्टीप्लाई कर दोगे तो thirty nine hundred M G आ जाएगा। अब तीन टैबलेट्स में तो नौ सौ पचहत्तर एम जी एस्प्रिन था, तो ट्वेल्व टैबलेट्स में कितना एस्प्रिन होगा? Three nine double zero, thirty nine hundred M G. अगर आपसे कहते हैं कि कितना ग्राम एस्प्रिन होगा, इसमें तो एम जी पूछा है, सिंपल है, कोई आपको यूनिट कन्वर्ट नहीं करनी। लेकिन अगर आपसे ग्राम पूछते हैं भाई तीन ट्वेल्व टैबलेट्स में कितना ग्राम एस्प्रिन होगा, तो ये आपका जो एम जी आया था इसको आपने ग्राम में कन्वर्ट करना था, तो आपको ये आना चाहिए कि आप एम जी को ग्राम्स में कैसे कन्वर्ट करेंगे। देखिए देखिए जो एम जी होता है इसको ग्राम में कन्वर्ट करेंगे तो आपने क्या करना है, थाउजेंड से डिवाइड करना है, क्योंकि छोटी यूनिट है इसको बड़ी यूनिट में कन्वर्ट कर रहे हो तो लेकिन देखिए एक ग्राम जो होता है उसमें थाउजेंड एम जी, देखिए ये इतना सिंपल जो आपको ये सब चीज़ें आनी चाहिए जब आप कैलकुलेशन सॉल्व कर रहे हो, तो मान के चलो ये सब आपको आता है, है ना। तो एम जी को अगर ग्राम में कन्वर्ट करोगे थाउजेंड से डिवाइड कर दोगे। अब आप इसको थाउजेंड से अगर डिवाइड करते हो तो आपका क्या आ जाएगा 3.9 ग्राम। अगर ग्राम में पूछते तो आपने 3.9 ग्राम आता, लेकिन आपसे एमजी में पूछा तो सिंपल जो है आपका यही आंसर आएगा। तो मेरे हिसाब से आपको ये आ, क्लियर हो गया ना। तो formula for 1250 tablets contain 6.25 gram of diazepam. 1250 tablets जो हैं उनमें छः पॉइंट दो पाँच जो है ग्राम एस्प्रिन डायजेपाम है, सॉरी 1250 टैबलेट्स में इतना डायजेपाम है। How many gram of diazepam should be used in preparing 350 tablets. देखिए आपको बता रखा है 1250 टैबलेट्स में कितना डायजेपाम है, अब कह रहा है 350 टैबलेट्स में कितना होगा। सिंपल सिंपल वही उसी तरीके से कैलकुलेट करो भाई, 1250 टैबलेट्स में 6.25 ग्राम डायजेपाम है तो एक में कितना होगा, डिवाइड कर दोगे 6.25 को 1250 से, आप 350 टैबलेट्स में कितना होगा मल्टीप्लाई कर दो। सिंपल आपने इसको सॉल्व करके देखना बस। ये 6.25 को डिवाइड करा 1250 से, मल्टीप्लाई करा 350 से। अब आप इसको सॉल्व कर लो, बिल्कुल सिंपल सा कैलकुलेशन है, कोई माथा पच्ची करने की ज़रूरत है नहीं इसमें। ये पॉइंट हटा दो इसको एक बारी, तो यहाँ पर नीचे 100 लगा दो, ठीक है। तो 0 से 0 काट दो, 125 को करोगे तो 5 जहाँ होता है 625 है ना, है ना, सही कर रही हूँ ना मैं। आ, उसके बाद आप कर दो आ, इसको सिंपल इनसे 35 को 5 से मल्टीप्लाई करोगे ना तो ये देखिए 5 5 जा 25 का 5, दो कैरी लगी, seventy one seventy five by hundred होगा तो 1.75 आ जाएगा। सिंपल इतना कैलकुलेशन तो देखिए आप कर ही लेना है ना। तो यहाँ पर मैंने सारा कैलकुलेशन कर दिया ना, बहुत ही ज़्यादा मतलब कि आपको समझ नहीं आता, इस करके मैंने इसमें कैलकुलेशन करके नहीं दिखाया। बाकी ये सॉल्व तो आप कर ही लोगे ना, ठीक है। समझ आ गया क्वेश्चन भी भाई। 1250 टैबलेट्स में 6.25 ग्राम डायजेपाम है तो 350 टैबलेट्स में कितना डायजेपाम होगा, है ना। और आपको अभी इसमें आ, ये भी नहीं पूछा हुआ कितना एमजी या फिर इस, मतलब कि सिंपल ग्राम ही पूछा हुआ है। अगर इसमें अगर आपसे अलग पूछ लेते हैं, देखिए अभी तो दोनों यूनिट सेम है, यहाँ पे भी ग्राम है यहाँ पे भी ग्राम है, लेकिन यूनिट अलग होती है तो आपको यूनिट सेम करनी होती है। वहाँ पर बच्चे कंफ्यूज हो जा रहे हैं, तो वो भी आपको सारा अच्छे से समझाऊंगी, दिक्कत ना पाओ, बहुत बढ़िया तरीके से समझाऊंगी। समझ आ गया ना। नेक्स्ट देखो, इफ 100 कैप्सूल कंटेन 500 mg of an active ingredient, कह रहे हैं 100 कैप्सूल जो है उनमें 500 mg एक्टिव इंग्रेडिएंट है, 100 कैप्सूल में कितना 500 mg है। हाउ मैनी मिलीग्राम, मिलीग्राम ही पूछा है, दोनों सेम है, कोई दिक्कत है नहीं। कितना मिलीग्राम इंग्रेडिएंट विल 48 कैप्सूल्स में कितना होगा। देखिए 100 कैप्सूल में 500 mg है तो एक में कितना होगा 500 बटे 100, तो 48 में कितना होगा, 48 से मल्टीप्लाई कर दो, इसको कैलकुलेट कर लो, 240 mg आ जाएगा। समझ आया, कोई दिक्कत नहीं है ना, बिल्कुल सिंप्लीफाई सिंपल तरीके के क्वेश्चंस लेके आई हूँ पहले, ताकि इससे ज़्यादा कॉम्प्लेक्स करोगे तो आपको दिक्कत ना हो। पहले आप आ, बिल्कुल सिंपल बेसिक से सीख लो। समझ आ गए तीनों क्वेश्चन? नेक्स्ट देखो, एक cough syrup contain ten M G of dextromethorphan hydrochloride. एक कफ सिरप में कितना है? दस M G dextromethorphan hydrochloride पर फाइव एम एल। मतलब कि फाइव एम एल जो सिरप है उसमें दस एम जी डेक्स्ट्रोमिथोर्फन प्रेजेंट है, पाँच एम एल में दस M G. How many milligram of drug are content in one twenty M L container of syrup? पाँच एम एल में तो दस एम जी है, तो एक सौ बीस एम एल में कितना होगा? पाँच एम एल में दस एम जी है तो एक एम एल में दस बटे पाँच मतलब कि दो एम जी। फिर वन ट्वेंटी एम एल में कितना होगा, मल्टीप्लाई करोगे टू फोर्टी। बिल्कुल सिंपल है, है ना, कोई दिक्कत है? बिल्कुल होनी ही नहीं चाहिए, है ना, बिल्कुल सिंपल ही लेके आई हूँ। नेक्स्ट देखो, an elixir contain forty M G of drug in each five M L. कह रहे पाँच एम एल में चालीस एम जी ड्रग है, एलिक्सर है, पाँच एम एल में कितनी है? चालीस एम जी है, पाँच एम एल में चालीस M G. How many milligram of drug would be used in preparing four thousand M L of the elixir? देखिए पाँच एम एल में तो चालीस एम जी है, कह रहे चार हज़ार एम एल में कितना एम जी होगा? पाँच एम एल में चालीस एम जी तो एक एम एल में आपका आ जाएगा आठ एम जी। मतलब इसको सोल्व ना करो, आगे इसको साथ में ही कर लो। चार हज़ार एम एल में कितना होगा, मल्टीप्लाई कर दो, इसको सोल्व कर लो। फाइव एट जा फोर्टी, एट फोर जा thirty two, thirty two thousand M G आ गया। और इसको ग्राम में पूछते तो थर्टी टू ग्राम कर देते आप, है ना, कोई दिक्कत। अब क्या है, how many colchicine tablets each containing छः सौ M C G. M C G का मतलब है माइक्रोग्राम, है ना। देखिए एक ग्राम जो होता है, याद रख लो, एक ग्राम में ten raise to six microgram होते हैं। अब अगर आपको माइक्रोग्राम दे रखा होगा, आप ग्राम में कन्वर्ट करोगे तो एक माइक्रोग्राम में ten raise to minus six हो जाएगा, है ना, क्योंकि अगर आपने माइक्रोग्राम निकाला तो इस, इसको नीचे यहाँ ले जाओगे, इसके नीचे, है ना, नीचे आया और इसको फिर ऊपर लाओगे तो ten raise to minus six करोगे ना, ये तो पता होगा मेरे हिसाब से आपको। देखिए अब इसमें कन्वर्ट करना पड़ेगा आपको यूनिट, है ना, इसमें देखो डिफरेंट यूनिट है। How many colchicine tablets each containing, मतलब कि एक टैबलेट में 600 माइक्रोग्राम कोल्चिसिन प्रेजेंट है, एक में कितना 600 माइक्रोग्राम में भी प्रिपेयर्ड, कितनी कोल्चिसिन टैबलेट्स प्रिपेयर कर सकते हो 30 ग्राम कोल्चिसिन से। एक टैबलेट में छः सिक्स छः सौ माइक्रोग्राम है तो 30 ग्राम कोल्चिसिन से कितनी टैबलेट बना लोगे, है ना। देखो 600 माइक्रोग्राम है एक टैबलेट में, तो एक माइक्रोग्राम होगा एक बटे छः सौ में, तो 30 ग्राम से कितनी बना लोगे, है ना। तो ये देखिए सिंपल आपने ये कर दोगे भाई, इसको आप मल्टीप्लाई में ले आओगे। अब ये 30 तो ग्राम था, इस 30 ग्राम को माइक्रोग्राम में कन्वर्ट करो। एक ग्राम में मैंने कहा दस ten raise to six microgram, thirty gram में thirty into ten raise to six microgram हो जाएगा ना। सिंपल है, ये आपको आना चाहिए, आना चाहिए, मस्ट है, ओके।
ठीक है, तो इसको आप करोगे solve one, one by six hundred multiply thirty into ten S to six, इसको सिंपल सोल्व करो। देखिए थर्टी को करोगे सिक्स फाइव थर्टी, सिक्स नहीं ये आ, तीन का यहाँ पर देखो एक बार, ये जीरो से जीरो काट दिया, तीन दूनी छः, ट्वेंटी आएगा यहाँ पर, है ना। बस मैंने आपको ढंग से सोल्व कर रखा है ये अच्छे से, कोई दिक्कत है नहीं इसमें, है ना। अच्छा मैंने इसको यहाँ ये जो टेन एस टू सिक्स है ना इसको खोल दिया, मतलब टेन एस टू फोर इसका हंड्रेड बाहर निकाल दिया, तो ये दो जीरो से दो जीरो काट दिया, छः पाँच जो तीस कर दिया, सिक्स फाइव थर्टी, ये five into ten S to four आ गया, मतलब कि फिफ्टी थाउजेंड है ना। Five into ten S to four का मतलब क्या होगा, फिफ्टी थाउजेंड टैबलेट्स है ना। तो तीस ग्राम कोल्चिसिन जो आपका है तो उससे पचास हज़ार टैबलेट्स बन सकती है। तो इसमें कोई कन्फ्यूज़न है तो देख लो, मेरे हिसाब से तो क्लियर है आपको, बस थोड़ा सा यूनिट कन्वर्ट करना था इसमें, भाई आपको माइक्रोग्राम दे रखा था और ग्राम दे दिया, फिर आपको बस ये यूनिट सेम करनी थी, है ना, और कोई दिक्कत नहीं है। तो तीस ग्राम में आपके तीस गुना दस की पावर सिक्स माइक्रोग्राम होते हैं, है ना, समझ आ रहा है? ओके नेक्स्ट देखो, aspirin tablet generally contain three twenty five M G of aspirin. Aspirin के टेबलेट्स में तीन सौ पच्चीस एम जी एस्प्रिन है, मतलब कि एक टेबलेट में तीन सौ पच्चीस एम जी एस्प्रिन है। How many such tablet may be prepare from पाँच किलोग्राम। अब किलोग्राम दे दिया भाई, यहाँ एम जी है यहाँ किलोग्राम है, कन्वर्ट करो। किलोग्राम को एम जी में कन्वर्ट करने के लिए क्या करोगे, एक किलोग्राम में वही ten raise to six M G होते हैं, क्योंकि किलोग्राम से पहले बनेगा ग्राम, एक किलोग्राम में हज़ार ग्राम, हज़ार और एक ग्राम में हज़ार मिलीग्राम। सिंपल याद कर लो, एक किलोग्राम में ten raise to six M G होते हैं, याद रखना इसको। तो पाँच गुना दस की पावर छः एम जी एस्प्रिन जो है आपके पास, उससे कितनी टैबलेट बनेंगी, सिंपल बताना है। अभी मेरे को नहीं लगता इसमें कोई कंफ्यूजन होगा आपको, है ना। देखिए तीन सौ पच्चीस एम जी से एक टैबलेट बनेगी, तीन सौ पच्चीस एम जी एस्प्रिन प्रेजेंट है एक टैबलेट में, तो एक एम जी होगा, एक बटे तीन सौ पच्चीस हो जाएगा। फिर पाँच किलोग्राम है तो इसको एम जी में कन्वर्ट करो, पाँच किलोग्राम को एम जी में करोगे तो टेन रेज टू सिक्स से मल्टीप्लाई कर दो, तो एक बटे तीन सौ पच्चीस गुना में पाँच गुना तीन टेन रेज टू सिक्स, ठीक है, समझ आ गया। तो एक किलोग्राम में ten raise to six M G होते हैं, तो फिफ्टी किलोग्राम में fifty into ten raise to six M G हो जाएगा। तो अभी मेरे हिसाब से आपको समझ आ गया। अब आप इसको सॉल्व कर लेना अच्छे से कॉपी में लिख के, one by three twenty five into five into ten raise to six को इसमें इसको खोल दिया कैलकुलेशन को ईजी करने के लिए, ten raise to three into ये थाउजेंड लिख दिया है ना, कैलकुलेशन को ईजी से सॉल्व करने के लिए। तो इसको आप सॉल्व कर लेना, ठीक है। तो ये क्या आ जाएगा आपका, ये आ जाएगा, देखो ये वाला आ जाएगा। फिर इसको जब आप डिवाइड कर लोगे तो आपका देखिए ये आएगा। तो कितनी टैबलेट्स हो गई, 15384, ये इतनी टैबलेट हो जाएंगी, है ना। पॉइंट जो आया है पॉइंट में आंसर, तो टेबलेट्स तो पॉइंट्स में नहीं बनेंगी ना, या तो इतनी हो या फिर इससे एक फालतू हो, तो वो आप ऑप्शंस के अकॉर्डिंग आंसर कर दोगे, है ना। तो इसमें हमने ये आंसर लिख दिया इसका, समझ आ रहा है आपको? बिल्कुल आ रहा है ना। नेक्स्ट है how many gram of digoxin. Digoxin का ब्रांड नेम लेनॉक्सिन है, तो ब्रांड नेम जरूर से देखते चलना, जो जो ड्रग्स, ड्रग्स आपके सामने आते हैं ब्रांड नेम उनको देखते हुए चलो किसका क्या है। डिजॉक्सिन का लेनॉक्सिन, ओके, क्या है, how many gram of Lanoxin would be required to make पच्चीस हज़ार twenty five thousand tablets each containing, एक टेबलेट में कितना है two fifty M G M C G microgram of digoxin है। एक टैबलेट में कितना है ढाई सौ माइक्रोग्राम डिजॉक्सिन है एक टैबलेट में। तो कह रहे हैं कितने gram digoxin would be required to make, आपने पच्चीस हज़ार टेबलेट्स बनानी है, एक टेबलेट में है ढाई सौ माइक्रोग्राम, तो पच्चीस हज़ार टेबलेट्स में क्या होगा, सिंपल मल्टीप्लाई कर दो, है ना, टू फिफ्टी को ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से, तो six twenty five into ten to four ये आ जाएगा। ये क्या है आपका माइक्रोग्राम आया है। आपसे पूछा कितना ग्राम चाहिए, अब आपने ना इस माइक्रोग्राम को ना ग्राम में कन्वर्ट करना है, ठीक है, क्या करना है, इस माइक्रोग्राम को ग्राम में कन्वर्ट करना है। तो माइक्रोग्राम को ग्राम में, छोटी यूनिट को बड़ी यूनिट में कन्वर्ट कर रहे हो तो डिवाइड कर दो टेन टू सिक्स से, क्योंकि माइक्रो है, माइक्रो के लिए टेन टू सिक्स यूज होगा, है ना। तो क्या करोगे, ये six twenty five into ten to four जो है इसको डिवाइड करो टेन टू सिक्स से, तो या फिर टेन टू माइनस सिक्स से मल्टीप्लाई कर दो, एक ही बात है, इतना तो आपको समझ के चलना पड़ेगा, है ना। तो माइक्रोग्राम को ग्राम में कन्वर्ट करना है तो या तो डिवाइड कर दो या फिर मल्टीप्लाई करोगे ten raise to minus six से, या तो टेन रेज टू सिक्स से डिवाइड करो या फिर इसको अगर टेन रेज टू सिक्स को ऊपर लेके जाओगे ना तो ये टेन रेज टू माइनस सिक्स बन जाएगा, ठीक है, समझ आ रहा है। तो ये आप, ये आ जाएगा आपका ग्राम में, ग्राम में कन्वर्ट हो गया, ये माइक्रोग्राम था, इसको ग्राम में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। तो आप इसको सोल्व कर लोगे ना तो आ, ये जो है आपका कट जाएगा और ये आपका ये six point two five gram आ जाएगा, ठीक है। तो patient is instructed to take three fifty वही microgram tablets of pergolide mesylate daily. देखिए पेशेंट को क्या इंस्ट्रक्शन दी गई है, उसको तीन, तीन पचास माइक्रोग्राम की टेबलेट्स लेनी है डेली, तीन टेबलेट पचास माइक्रोग्राम की डेली, मतलब डेली कितना जो ये है परगोलाइड लेना है, तीन को पचास से मल्टीप्लाई करोगे डेढ़ सौ, वन फिफ्टी माइक्रोग्राम जो है आपको परगोलाइड डेली लेना है। कह रहे हाउ मैनी मिलीग्राम, अब ये मिलीग्राम में पूछा है, माइक्रोग्राम में दिया, आ, मतलब कि माइक्रोग्राम में दिया, मिलीग्राम में पूछा है। Drug would the patient receive weekly, कह रहे वीक में कितनी ड्रग, अ, जो है रिसीव करेगा डेली, तो वो कितना ले रहा है वन फिफ्टी माइक्रोग्राम। वीक में कितना लेता, अगर माइक्रोग्राम लेना हो तो वीक में कितना होगा, इसको सेवन से मल्टीप्लाई कर दो, है ना, तो ये आ जाएगा वन ज़ीरो फाइव ज़ीरो, ये माइक्रोग्राम है। अब माइक्रोग्राम को मिलीग्राम में कन्वर्ट करोगे, या तो ten raise to minus three से मल्टीप्लाई करो, या क्या करोगे टेन रेस टू थ्री से डिवाइड करोगे, टेन रेस टू थ्री मतलब थाउजेंड से डिवाइड करोगे, तो ये आपका हो जाएगा one point zero five M G answer आ जाएगा। कोई परेशानी है, दिक्कत है तो बता देना, मेरे हिसाब से समझ आ गया। देखो यही लिखा हुआ है कि भाई आपको डेली तो इतना माइक्रोग्राम जो है ड्रग लेना है, वीक में कितना लोगे टेन, जो मतलब कि वीक के लिए एक वीक में सेवन डे सेवन से मल्टीप्लाई कर दिया इतना माइक्रोग्राम। लेकिन आपसे कहा है एमजी में आंसर देना है, तो माइक्रोग्राम इस क्वांटिटी को एमजी में कन्वर्ट कैसे करोगे, या तो ten raise to minus three से मल्टीप्लाई करो या टेन रेस टू थ्री से डिवाइड करो, एक ही बात है, करोगे तो one point zero five M G weekly answer आ जाएगा। ओके।